नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए study for civil services के साथ में तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। देखिए ये हमारा S C S daily quiz channel है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं तेरह अगस्त का current affair. हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में UPSC और अदर स्टेट पीसी एग्जामिनेशन के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला आज का हमारा सेशन। देखिए आगे बढ़ने से पहले आप लोग बता दें UPSC और epfo का हमारा Complete Paid Group या फिर सिर्फ टेस्ट सीरीज का पेड ग्रुप चालू है। ज़्यादा जानकारी के लिए eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे आप लोग कॉल कर सकते हैं। हमारे सोशल मीडिया के हैंडल्स, उसमें इंस्टाग्राम है आपका, टेलीग्राम पे only current affairs, study for civil services और ओनली UPSC आप लोग लिखेंगे तो ये सारे फ्री चैनल्स आप लोग को मिल जाएंगे, आप ज्वाइन कर लीजिएगा इन्हें। ठीक, देखिए हमारे जो Topics हैं प्रीलिम्स और मेंस के लिए जो आ सकते हैं, इंपॉर्टेंट हैं काफ़ी, वो हैं। देखिए वृक्ष बंधन योजना, अभी रक्षाबंधन आ रही है तो उसी जो है इसे कनेक्ट करते हुए वृक्ष बंधन योजना बनाई गई है। ठीक, एक बहुत ही बढ़िया सूचकांक आया, इंडेक्स आया, किसके लिए? एल्डरली के लिए, किससे संबंधित? Quality of life. ठीक, इसी तरीके से तोड़ तोड़ के सारी चीज़ें आपके दिमाग में डालूंगा ताकि जो है आप लोग को एग्जाम टाइम पे भी याद रहे। एक नया भैया वायरस Marburg वायरस आ गया है, इसके बारे में जानकारी लेंगे पूरी। इसरो का EOS-03 प्रक्षेपण जो था वो विफल हो गया, बहुत मतलब निराशा हुई। आज सुबह था ये, मतलब कल सुबह था बारह बजे, बारह तारीख को, तो काफ़ी इसमें निराशा हुई। खैर टाटा फेल्ड नहीं कह सकते, until unless you are trying, कभी फेलियर होता नहीं है। ठीक, जब तक आप क्विट ना कर दो, क्विट तो किया नहीं, हम तो इसे सीखेंगे और जो सीखेगा वही जीतेगा। Tata getting into semiconductor manufacturing, semiconductor का क्या खेल है देखेंगे सारी चीज़ें। ठीक, एक लेमन की भाषा में। देखिए आज का जो Important Day होता है तेरह अगस्त को, वो होता है अंगदान दिवस, ऑर्गन डोनेशन। ठीक, तो ये वाली चीज़ है। अगला जो है आपका टॉपिक चालू हो गया है आपका जीएस पेपर टू से संबंधित वृक्ष बंधन योजना, वृक्ष, वृक्ष बंधन परियोजना प्रोजेक्ट। अब ये देखिए एक एक चीज तोड़ तोड़ के, किसके इनिशिएटिव है? ट्राइबल अफेयर मंत्रालय का, एक चीज। ठीक, दूसरी चीज किसके साथ साझेदारी में किया जा रहा है? आर्ट ऑफ लिविंग फाउंडेशन, जिसके वो श्री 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 रविशंकर जी है ना, एक हज़ार आठ वाले जो क्या है उनका, तो उनका है। ठीक, उनके साथ मिलके हो रहा है। कहाँ पे हो रहा है? आपका औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र में जो है वहां लॉन्च किया गया क्या? वृक्ष बंधन प्रोजेक्ट। ठीक, ऐसे तोड़ तोड़ के। मंत्रालय कौन सा? ट्राइबल, आर्ट ऑफ लिविंग के साथ में, और लोकेशन आपका औरंगाबाद महाराष्ट्र। ठीक, ऐसे आधा याद हो रहा है कि नहीं, बताइएगा कमेंट करके। वृक्ष बंधन योजना जो है इसमें कौन जो है एक्चुअली ग्राउंड लेवल पे कौन काम करेगा, तो जो है आदिवासी जो महिलाएं हैं औरंगाबाद की, वो काम करेंगी, वो बनाएंगी 1100 जो ट्राइबल विमेन हैं वो बनाएंगी ऐसी राखियां, ठीक, रक्षा, ये रक्षाबंधन के दिन पे, जिस जो कि स्वदेशी जो पेड़ हैं उनके बीज से बनी होगी, सीड से बनी होगी। अब देखो इसमें दो काम हो रहा है, ट्राइबल जो विमेन है इनको रोजगार मिल रहा है, ठीक, इनको रोजगार मिल रहा है, साथ ही साथ जो सीड्स इसमें होंगी, एक बार आपने यूज कर लिया उसके बाद राखी मैं तो रखता हूँ भाई, ठीक है, मैं तो रखता हूँ एक जगह, लेकिन कई लोग जो है नहीं रखते हैं, इधर उधर कर देते हैं, ठीक, फेंक देते हैं। तो यहाँ पे सीड्स आप जो है लगा दीजिए, तो इससे क्या होगा, फॉरेस्ट भी लगाने में मतलब environment को भी जो है फायदा मिलेगा। तो जो ट्राइबल महिलाएं हैं उनको रोजगार मिल रहा है, environment लोगों को मिल रहा है। It's a very very unique and very good जो है इनिशिएटिव। फॉरेस्ट कवर बढ़ेगा, क्लाइमेट चेंज से हमें लड़ने में इसमें जो है मदद मिलेगी, ठीक। और इस 1100 मेंबर किसकी हैं, ये आपकी महिला किसान मंच जो है, इन्होंने जो है राखियां बनानी है, स्वदेशी ये आदिवासी महिलाएं हैं। और यहाँ पे जो प्रोजेक्ट है वो किस पे आधारित है, गौ आधारित परंपरागत खेती संबंधी, ठीक, समझना मतलब एक तरीके से ऑर्गेनिक खेती की बात हो रही है, क्योंकि ये जो सीड्स हैं वो आपकी स्वदेशी पेड़ लगाए जाएंगे और इसमें ये देखा जाएगा कि हम इसको इसमें मतलब परंपरागत तरीके से खेती करें, जो है मतलब इसमें आपका प्रिजर्व कर रहे हैं, रिवाइव कर सके traditional ecological knowledge of tribal community. देखो आदिवासी हमेशा से जो है बहुत ही नेचर के करीब रहते आए हैं, ठीक है, नेचर को ही पूजते हैं, सब कुछ नेचर, तो उनके पास क्या है कि हर चीज का ट्रेडिशनल परंपरागत जो है इकोलॉजिकल नॉलेज उनके पास बहुत है, तो वो हमें वापस उन्हीं से सीखना चाहिए। अभी क्या हो रहा है कि हम लोग अपने आप को मॉडर्न समझने चक्कर में नेचर का इतना ज़्यादा जो है नुकसान कर रहे हैं, नेचर से लड़ रहे हैं, और नेचर जब पलट के वार करता है तो क्या हालत होती है आप देख ही रहे हो, ठीक। तो ये चीज़ है, उसको हम बताने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे निगेटिव इफेक्ट जो केमिकल agriculture के हैं उसको कम करना है, तो यहाँ पे गौ आधारित परंपरागत खेती का भी एक जो है पहलू है, तो अगर वहाँ पूछे तो इसको बिल्कुल हाँ करिएगा। इसमें सीड्स जो है सॉइल में आप लगा दीजिए, environment को जो है अच्छा हो जाएगा, एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, ट्राइबल वहीं बेनिफिट भी है आपका कि जो है स्वदेशी सीड आप लगा रहे हो उसमें कुछ naturally dye soft indigenous not toxic और जो है बायोडिग्रेडेबल कॉटन से बनाई जाएंगी राखियाँ, और environment को फ़ायदा होगा, और थाउजेंड ऑफ ट्रीज जो है इसके द्वारा लगाया जाना है, ट्राइबल महिलाओं को रोजगार मिलेगा, ठीक। समझ में आ गई एक एक चीज़, फिर से रिवाइज करेंगे आज। देखो क्या है, रक्षा बंधन की जगह है वृक्ष बंधन योजना, ठीक। कहाँ हो रहा है आपका, औरंगाबाद महाराष्ट्र। कौन कर रहा है, महिलाएं, ट्राइबल महिलाएं, ठीक। साथ ही साथ जो है ये कौ, कौन सा मंत्रालय है, ट्राइबल।
किसके साथ में? आर्ट ऑफ लिविंग, ठीक। और साथ ही साथ ये कौन सी आधारित जो है, गौ आधारित परंपरागत खेती है। इससे क्या होगा, महिलाओं को रोजगार मिलेगा, ठीक। ट्राइबल और environment क्या होगा, अच्छा होगा। क्यों? क्योंकि जो राखियां बनाएंगी महिलाएं, वो राखियां जो है आपकी उसमें सीड्स होंगी, सीड्स हैं आपकी इंडिजिनस, उसके जो है फॉरेस्ट कवर उससे बढ़ेगा और environment को फायदा मिलेगा, ठीक। ये रिवीजन ठीक हो गया। ऐसे, ऐसे मतलब पॉइंट में ये कीवर्ड्स आपके पास होने चाहिए। एक्चुअली में जो नोट्स आपको बनाने हैं सिर्फ इतने का बनाना है, ऐसे फ्लो चार्ट बनाते हुए, समझ में आया? तो ये चीज मैंने सोचा आप लोग को ऐसे बताऊं तो थोड़ा कुछ नया करते हैं, अगर सही लगे तो जरूर बताइएगा। बुजुर्गों के लिए जीवन की गुणवत्ता सूचकांक, अब देखिए क्या हो रहा है, एक सूचकांक आया। सूचकांक इसलिए आता है कि भैया हम ये देखते हैं कि कौन कितनी रैंकिंग पर चल रहा है, इससे कॉम्पिटिटिव एक जो है environment बनता है, हेल्दी कंपटीशन बनता है, ठीक। तो क्या है, एक सूचकांक है, किसके लिए है, जो उम्र दराज लोग हैं, एल्डरली हैं, उनके लिए है। क्या चेक करने के लिए, Quality of Life के लिए, ठीक, समझ में। अच्छा, कौन जो है, किसने इसको रिलीज किया है, जो इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल है प्राइम मिनिस्टर जी के, उन्होंने इसको रिलीज किया है, ठीक। आपका ईएसी पीएम ने रिलीज किया है। समझ में आ गई बात? कुछ कुछ पॉइंट्स यहाँ पे देखते चलते हैं। अच्छा, ये रिपोर्ट जो है काफी जो है देखता है कि भैया जैसे भारत इतना बड़ा देश है, उसमें अलग अलग क्षेत्र हैं, तो अलग अलग क्षेत्रों में जो एज्ड पीपल हैं उनके क्या हालात हैं, कैसे प्रोग्रेस कर रहे हैं और कहाँ पे वो लोग पीछे हैं, ठीक। ओवरऑल सिचुएशन भी भारत में उससे फिर आप निकाल सकते हो। और इसमें जो है डीपर इंसाइट देखेंगे भैया कि कैसे इंडिया जो है अपने जो एज्ड पॉपुलेशन है, साठ साठ से ऊपर वाले जो हैं, उनको किस तरीके से उनको सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है। तो ये बहुत ही अच्छा है, इससे हमें एविडेंस बेस्ड मिलेगा कौन सी बेस्ट प्रैक्टिसेस है भाई, जो रैंक उस जिसको ऊपर मिलेगी अलग अलग इंडिकेटर्स पे, संकेतकों पर, वो जो है क्या चीज़ें करके ऊपर आए हैं, तो बाकी लोग के लिए वो एक तरीके से एग्जाम्पल है। साथ ही साथ कहाँ पे हमारे गैप्स हैं जिनको फिल करना है, कहाँ पे हमें अभी स्टेटस कहाँ पे क्या खड़े हुए, कहाँ पे, ये सारी चीज़ें हमें इस सूचकांक के जरिए मिल सकते हैं। तो इसी तरीके से आप लोग भी क्या करो कि अपने जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जैसे UPSC का जो है दस अक्टूबर को है, तो आप लोग के पास साठ दिन करीबन बचे हैं, तो आप निकालो अच्छा history में कितना हो गया, मैंने क्या रिवीजन कर लिया, एक अपना एक ए फोर शीट में ही आप चेकलिस्ट बना सकते हो। तो ये चीज़ करनी चाहिए, ठीक है। पेड ग्रुप में मैं जो हूँ फिर से ये देने वाला हूँ कि हर दिन क्या क्या करना है अब, ठीक है। और current affair के भी जो इंपॉर्टेंट Topics हैं UPSC 2021 प्रीलिम्स के लिए, वो भी मैं प्रोवाइड करूंगा और सभी को यहाँ पे भी दे दूंगा मैं, ठीक है। देखिए इंडेक्स अब क्या क्या पिलर्स पे बात करता है, ठीक है, क्या क्या पिलर्स पे बात करता है, चार पिलर हैं। एक फाइनेंशियल वेलबींग है, दूसरा सामाजिक वेलबींग है, तीसरा हेल्थ है और चौथा जो इनकम security है। तो एक तरीके से पैसे वैसे की बात हो रही है। यहाँ पे वित्तीय मतलब कि आपको कितना, अच्छा इनकम और वित्तीय में फर्क ये समझ लेना कि यहाँ से क्रेडिट लोन कैसे कैसे मतलब सिचुएशन क्या क्या है वो सब बताता है। इनकम जो आपकी मंथली पेंशन वेंशन वाली बात है ना, वो सब बता रहा है। तो चार हैं, आप क्या कैसे ऐसे कर सकते हो, एफ एच एस आई या फिर कुछ भी फिश करके देखो तुरंत बन गया, ठीक। एफ से आपका जो है फाइनेंशियल हो गया, आई से इनकम हो गया, एस से जो है सोशल हो गया, एस से जो है आपका, एच से जो है हेल्थ हो गया। तो फिश जो है फोर पिलर इसके बनाते हैं, इसके सब प्लेयर भी हैं, आठ हैं। तो ठीक, तो आपके जो है आर्थिक जो एम्पावरमेंट है, सशक्तिकरण है, आपका शैक्षिक जो अटेनमेंट कितना है और भैया रोजगार मिला है कि नहीं मिला, सामाजिक में स्टेटस कैसा है समाज में, फिजिकल security क्या है, basic health, psychological wellbeing, social security और एनेबलिंग environment. एनेबलिंग environment समझते हो, जैसे कि बुजुर्ग अपना कहीं गए तो वहां पे उनको जितना ज़्यादा दिक्कतें होंगी पेंशन लेने जाने में या फिर उनको जो भी जो उनके दिनचर्या है उनको करने में अगर कठिनाई हो रही है तो इसका मतलब environment उनको जो है रोक रहा है। लेकिन एनेबलिंग environment क्या होगा कि हाँ भैया एनेबल कर रहा है, आराम से आओ, आराम से अपने काम करो, फैसिलिटेट करेगा खुद ज़्यादा से ज़्यादा और आप अपना काम करके चले जाओ। तो ये चीज़ होती है environment जो है एनेबलिंग होकर। ये इंडेक्स जो है ये सोचने में, ये समझने में कि क्या अपॉर्चुनिटी है एल्डरली पीपल के लिए, क्या उनकी ज़रूरतें हैं, ये सब समझने में जो है हमारी मदद करता है। साथ ही साथ हमें ये भी बताता है कि भैया सिर्फ पेंशन मिल जाना, इनकम सपोर्ट मिल जाना ही एल्डरली के लिए नहीं है, बाकी भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं मेरे भाई, ये चीज़ है, ठीक है। और आपका इंडेक्स ये भी बताता है कि बेस्ट वे क्या हो सकती है इनकी जो एज पीपल है उनकी लाइफ्स को इम्प्रूव करने के लिए अभी जो है और फ्यूचर जनरेशन में ओल्डर पीपल का किस किस उसमें। तो इनको एक चीज़ तो समझ में आ गई है कि अगर हमें जो ओल्डर पीपल हैं उनके लिए जो अभी हैं उनके लिए तो हम काम कर रहे हैं चलो, लेकिन जो लोग अभी युवा हैं उनको हम ऐसा कैसे क्या करें कि उनके लिए जो है एल्डर जब वो एज्ड हो जाएं तो आसान से अपना जीवन यापन कर सकें। वो देखिए, इसलिए वो कहते हैं कि बेस्ट तरीका यह है कि हम इन्वेस्ट करें किसमें, हेल्थ सेक्टर में, एजुकेशन सेक्टर में और एम्प्लॉयमेंट। भैया एम्प्लॉयमेंट अगर दोगे तो उसमें से कुछ हिस्सा जो है भैया ईपीएफ में कटेगा, भविष्य निधि में कटेगा, आपको पेंशन भी मिलेगी। इसमें भविष्य निधि में आपके तीन स्कीम होती हैं, एक तो इंश्योरेंस होता है, ठीक, इडली इसको बोलते हैं, आपका एम्प्लॉय एम्प्लॉय डिपॉजिट लिंक्ड आपका इंश्योरेंस होता है, ठीक, एक ईपीएफ होता है पेंशन वाला हो गया, और आपका एक हो गया प्रोविडेंट फंड, ठीक। तो ये सब जो एम्प्लॉयमेंट मिलेगा तो ये खुद ही अपनी एज के लिए कर रहा है। हेल्थ एजुकेशन सेक्टर तो ही है भाई जरूरी, ठीक है। इसकी हाईलाइट्स कुछ देख लेते हैं। हेल्थ सिस्टम जो पिलर था, इसमें कई सारे पिलर में चार, जैसे हमने याद किया था ना फिश, याद आ गया ना अब, तो हेल्थ का जो सिस्टम का पिलर था अब उसमें नेशनल हाईएस्ट एवरेज हमें मिला है, ठीक, जितने भी पिलर थे चार में से, और ऑल इंडिया लेवल पे 66.97 था, सोशल वाला 62.34 था, ठीक, और उसके बाद फाइनेंशियल वाला 44.7 था, और सबसे कम जो था वो इनकम security वाला था, ठीक। तो अगर वैसे देखें तो सबसे ऊपर कौन सा हो गया, हेल्थ हो गया, फिर आपका सोशल हो गया, फिर आपका एफ हो गया, और फिर वो हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई एच एस एफ आई करके हो गया। अब इसमें पिलर वाइज अगर देखें तो स्टेट कौन कौन जो है ऊपर नीचे है ये समझ लेते हैं, ठीक। देखिए राजस्थान जो है, जो कई दो तरीके की इसमें इन्होंने उम्र की बात करी है, एक तो जो एज्ड हैं और दूसरे जो रिलेटिवली एज्ड स्टेट्स हैं। समझ में आना, समझ में आया? देखो एज्ड स्टेट्स वो वाले बोले गए जहाँ पे 50 लाख से ज़्यादा जो है एल्डरली पीपल रहते हैं। रिलेटिवली एज्ड स्टेट वो हैं जहाँ पर अभी एल्डरली पीपल 50 लाख तक नहीं पहुँचे हैं। तो हिमाचल प्रदेश जो है रिलेटिवली एज्ड में टॉप पे है, राजस्थान एज्ड में टॉप पे है, चंडीगढ़ जो है आपका यूनियन टेरिटरी पे टॉप में है और मिजोरम जो है आपका नॉर्थ ईस्ट स्टेट कैटेगरी में टॉप पर है। ठीक, इसका एक चार्ट बना लेना। एज स्टेट जो है आपका बता दिया। तेलंगाना जो है एज स्टेट में वर्स्ट है, गुजरात जो है रिलेटिवली एज्ड में वर्स्ट है। ठीक, जम्मू एंड कश्मीर जो है आपका वर्स्ट परफॉर्मिंग यूनियन टेरिटरी है और Arunachal Pradesh worst performing north east state की कैटेगरी है। ठीक, समझ में आ गई बात? तो चलिए क्या इसका भी रिवाइज करें, एक बार रिवीजन करें। देखिए क्या हुआ है, पीएम का जो है आपका इकोनॉमिकली एडवाइजर जो है उन्होंने एक नया सूचकांक लेके आया, इंडेक्स लेके आया। इंडेक्स किस चीज़ का है? एल्डरली के लिए है, उनकी Quality of Life के लिए है। समझ में आ गई बात? अब ये जो इंडिकेटर है इसमें चार पिलर हैं। चार पिलर कौन से हैं? फाइनेंशियल, आपका इनकम, आपका सोशल, आपका हेल्थ। ऐसे याद रह जाए, रह गया ना। और इसके आठ जो है सब पिलर भी हैं, जिसको आप देख लेना, एक बार याद कर लेना। ठीक, उसमें कई सारे थे, एजुकेशन भी था और एम्प्लॉयमेंट भी था, अटेनमेंट वाली। ठीक, अब यहाँ पे जो है आपको क्या और याद रखना है कि भैया आपका कौन-कौन सी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी दो भागों में, जैसे राजस्थान जो है एज्ड में नंबर वन पे है, आपका जो है हिमाचल प्रदेश जो है रिलेटिवली एज्ड में नंबर वन पे है। वहीं स्टेट्स में देखा जाए तो तेलंगाना वर्स्ट है एज्ड में, गुजरात जो है वो वर्स्ट है रिलेटिवली एज्ड में। वहीं यूनियन टेरिटरी में देखा जाए तो आपका बेस्ट जो है आपका वो कौन है, चंडीगढ़ है। वर्स्ट जो है वो जम्मू एंड कश्मीर है। याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ऐसे याद करो, ठीक है। मैं तो देखो इसको कई बार मैं पढ़ता हूँ तो इसलिए मैं कर पा रहा हूँ, आप लोग भी पढ़ोगे इस तरीके से देख के तो मैं आपका काम तो आसान कर रहा हूँ। तो आप दोबारा ये देखने के बाद भी अगर आपने कॉपी लो, पेन लो और ऐसे जो भी आता है लिखना स्टार्ट करो यार। जैसे लोग अपनी बाइसेप्स को फुलाते हैं रोज, वो भी तो मेहनत करते हैं ना, तो ये तुम अपना दिमाग अगर उस, उस तरीके से एक्सरसाइज करोगे तो आप भी तो, आपकी नसें भी तो मजबूत होंगी। समझ में आई ना बात? और धीरे धीरे आप रिटेन करने लग जाओगे। ठीक, तो तरीका कैसे क्या पढ़ना वो भी सिखा रहा हूँ, कैसे रिटेन करना एग्जाम तक भी ये भी बताया जा रहा है। ठीक, तो उसके बाद जो है आपका जो नॉर्थ ईस्ट था उसमें जो है मिजोरम मेरे ख्याल से बेस्ट था और अरुणाचल प्रदेश जो है वर्स्ट है। ठीक, तो ऐसे करके क्या नहीं बना सकते यार, मैं भी तो अभी ही कर रहा हूँ ना तुरंत, ये चीज़ है। अगला जो हमारा टॉपिक है, देखिए Marburg वायरस का मामला आ गया। आप देखो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बताया कि डेढ़ सौ कॉन्टैक्ट से दिखे गए हैं भैया, जहां तीन family health worker Marburg virus के केस मिले। ये एक डिजीज है, वायरस वाली डिजीज है और ये इबोला से संबंधित है। ठीक, इबोला का हम लोग को पता है, वो जो पानी मतलब जो पसीने वसीने सब निकलते हैं इससे फैल जाता है, तो ये भी वैसा ही है।
और इसमें ये डिफरेंट है आपका सार्स से, बहुत डिफरेंट है। हालांकि इसमें भी सेम तरीके की चीजें होती है भैया, आइसोलेट हो जाओ, अलग कर दो, ट्रेस करो किससे किससे मिला था ये, क्वारंटाइन करो, जो भी कांटेक्ट में आए थे इसके वो भी उनको भी जो है दो, दो, दो हफ्ते के लिए क्वारंटाइन कर दो, ये सारी चीजें हैं। अच्छा, इसका फैटिलिटी रेट भैया Marburg जो हेमरेज फीवर है ये बहुत ज़्यादा अट्ठासी परसेंट तक है यार, कोरोना में तो इतना नहीं है, कोरोना में काफ़ी कम है वैसे देखा है तो। तो इसमें काफ़ी लोग जिसको वो खत्म ही हो जाता है और आठवें नौवें दिन ही खत्म हो जाता है। तो हाईली विरुलेंट डिजीज़ है, हैमर हेमरेजिंग फीवर इसमें होता है। ये दो तरीके से मतलब आपका इसके वायरस होते हैं, एक होता है Marburg वायरस और दूसरा होता है रावण वायरस, वाह राव, तो ये चीज़ है। और सीवियर इलनेस इसमें हो जाती है ह्यूमन और न्यू नॉन ह्यूमन प्राइमेट्स को, जो बंदर होते हैं उनको भी, ठीक। प्राइमेट हालांकि अलग होता है थोड़ा सा, आप समझ सकते हैं। इसमें साइन और सिम्टम देखिए वही है, दो से इक्कीस दिन में दिखने लग जाते हैं, वही सारे हैं, मसल में पेन होना, वॉमिट, डायरिया, ये सारी चीज़ें। और अच्छा, इनके इनिशियली जो वो होते हैं सिम्टम होते हैं वो टाइफाइड और मलेरिया की तरह होते हैं, तो लोग समझ ही नहीं पाते हैं कि टाइफाइड मलेरिया हुआ है कि भैया Marburg Marburg ये हुआ है, ठीक है, वायरस वाला डिजीज। और ये हेमरेजिंग जो एपिसोड होता है, रक्त स्राव, रक्त मतलब रक्त स्राव होने लगता है आपका, तो उस वो आपका पाँच से सात दिन में होता है आपका, वॉमिट फी, फीकस में फिर आने लगता है, ये सारी चीज़ें, खून वून निकलने लगता है। आठवें नौवें दिन में अगर फैटल हो गया तो आदमी खत्म भी हो सकता है। जो इसमें संचरण है इसका या फिर ट्रांसमिशन है वो ह्यूमन टू ह्यूमन भी हो जाता है, कॉन्टेक्ट में वही है, broken skin, blood secretion, body से जो पसीना वसीना इनके थ्रू भी हो जाता है, और बेडिंग, क्लोथिंग ये सब यूज़ कर रहे हो। साथ ही साथ कई सारे जगह देखा गया है कि इंजेक्शन इंजेक्शन कहते हैं ना कि यूज्ड मत लगाओ, इसीलिए क्योंकि नीडल स्टिक किसी को लगाया गया था ऐसे व्यक्ति को, आपको लगा दिया गया या फिर किसी को भी, तो उसको भी तब भी वैसे भी हो सकता है। इसका ट्रीटमेंट देखा जाए तो भैया कई सारी चीज़ें हैं, इसको पता कर सकते हैं आरटीपीसीआर से, न्यूट्रलाइजेशन टेस्ट से कि हाँ भैया किसी को जो है आपका Marburg वायरस का अर्ली डिजीज़ हुई है कि नहीं हुई है। लेकिन अभी इसका कोई भी प्रूवन ट्रीटमेंट और वैक्सीन अवेलेबल नहीं है। हाँ, ये कर सकते हैं ट्रीटमेंट के लिए blood product, immune therapy, drug therapy, ये सब हो सकता है, ये नहीं कर सकते, मतलब कोई प्रूवन इसका ट्रीटमेंट नहीं है। साथ ही साथ इसमें यह है कि ओरल रिहाइड्रेशन, पानी वानी खूब ज़्यादा फ्लूइड पिलाया जाता है, इंट्रावेनस फ्लूइड, और ये सब डिले कर सकता है आउटकम को, ये सारी चीज़ें। तो चलिए फिर से एक बार रिवाइज करते हैं। Marburg जो है आपका, Marburg ये क्या है? ये एक वायरस डिजीज है। किससे? इबोला वाले से। सिम्टम सेम है जैसे कि आपका मलेरिया और ये आपका कौन सा था, टाइफाइड का, ठीक, यही तो है ना। और साथ ही साथ इसके जो फैटिलिटी रेट है अट्ठासी परसेंट तक है। तो अगर वहाँ पे क्वेश्चन पूछ ले कि ये सार्स कोरोना वायरस से ज़्यादा फैटल रेट है तो हाँ बिल्कुल है, ऐसे बनाएगा वहाँ पे क्वेश्चन, ठीक। और इसके बाद जो है कि ये Marburg जो है अभी यहाँ पर इसको आपका कोई भी ट्रीटमेंट नहीं है, ठीक, फ्लूइड व्लूइड दे के इसको आउटकम को डिले किया सकता है। इसके जो है वही वॉमिटिंग और ये सब होता है, सिम्टम जो है दो से इक्कीस दिन में दिखते हैं, ठीक है ना। यही सारी चीज़ तो है इसमें, और क्या बचा बताओ। R T P C R और इनके जरिए जो है इसको डिटेक्ट किया जा सकता है, ये सारी चीज़ें हैं। ये और देखिए निडल स्टिक और ट्रांसमिशन ह्यूमन टू ह्यूमन हो सकता है, ये भी बात है, ह्यूमन और नॉन प्राइमेट में भी हो सकता है, ठीक। खत्म होगी चीज़। तो मतलब पूरा अगर मैंने आपको ये पढ़ाया छः पाँच मिनट में और आपने एक मिनट में अगर इसको अपने एक पेज रोज बनाओ, एक पेज ए फोर, ठीक, और वहां पे आपने इसको लिख लिया तो आपके नोट्स तैयार हो गए। इससे ज़्यादा कितना टाइम लगना है यार। कई लोग बोलते हैं सर कि अरे मुझे तो, अरे इतना ही करो, फिर जब दोबारा पढ़ते समय कोई और चीज़ टकराए तो उसको यहीं पे लिख लेना। अभी क्यों पीएचडी कर रहे हो यार, जो चीज़ यहाँ बताई जा रही है वो आपको इस एग्जाम को क्लियर करने के लिए बताई जा रही है, ठीक। अगला जो हमारा टॉपिक है जीएस पेपर थ्री के science एंड technology से ये आएगा। इसरो का EOS यानी कि अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जीरो थ्री का प्रक्षेपण विफल हो गया। हालांकि मैं इसको फेल नहीं मानता हूँ, ये एक्सपीरियंस है कि how we have to improve in the future, जो भी हमें करने हैं काम। तो EOS zero three जो है अभी इसरो का मतलब ये लॉन्च नहीं हुआ। इसमें एक क्रायोजेनिक इंजन होता है, क्रायोजेनिक इंजन होता है। ये इंजन जो है इसमें क्या है कि लिक्विड ही हाइड्रोजन और लिक्विड ही ऑक्सीजन रखनी पड़ती, तो इसके लिए भैया दो सौ तिरपन सेंटीग्रेड सेल्सियस तक इसको नीचे करना पड़ता है भैया, बहुत ठंडे उसमें रखना पड़ता है और यही सबसे बड़ा कठिन काम होता है। हालांकि ये इंपॉर्टेंट है अर्ली स्टेज को हमें पाना, इस इंजन को हम लोगों ने पीछे अच्छा काम किया है, ठीक, हमने कई सारे सक्सेसफुल भी किए हैं, लेकिन कुछ कुछ ग्लिचेस इसमें आए हैं। ये वाली जो जैसे इसकी बात करें अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट की, इसको लॉन्च होना था पिछले साल कोरोना जब मार्च वार्च में लगाया गया लॉकडाउन, उससे पहले, तब कुछ टेक्निकल ग्लिच आ गया, फिर भैया पेंडेमिक आ गया। तो हमारे लिए जो ये अभी ये फेल हो गया ये वाला ये पर्टिकुलर जो है इवेंट, ये काफ़ी ठीक नहीं है। क्यों? क्योंकि पेंडेमिक की वजह से कई सारी चीज़ें हमारी डिलेड हो गई और फिर ये टेक्निकल ग्लिच आ गया। हुआ क्या कि पाँच मिनट के लिए वो उड़ा, फिर उसके बाद जो है नहीं चला आगे। तो और ये ज़रूरी क्यों है क्रायोजेनिक इंजन? ये इसलिए क्योंकि ये ज़्यादा भार, वेट जो है वो ज़्यादा उठा सकता है, ठीक। जैसे कि हमारे पास जो बड़े वाले हैं जो लॉन्चिंग व्हीकल GSLV, ठीक, उनको उठाने के लिए भैया क्रायोजेनिक ही चाहिए, क्योंकि इसी इंजन में वो ताकत है जो वेट ज़्यादा से उठा सके, चार हज़ार टन से ज़्यादा उठाने, मेरे ख्याल से जहाँ तो मुझे याद आ रहा है। तो ये वाली चीज़, तो इसलिए क्रायोजेनिक इंपॉर्टेंट है, अभी हम नहीं कर पाए। अच्छा, अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जो है हम इसलिए करना चाह रहे थे कि भैया कई सारे नेचुरल जो डिजास्टर होते हैं, फ्लड हो गया आपका, साइक्लोन हो गया, इन सबको देखना और पहले ही प्रेडिक्ट करके फोरकास्ट कर देना, ये काम था, इसका काम है। और अब ये अभी थोड़े दिन बाद इसको कर पाएंगे, अभी जो हमारे पास कैपेसिटी उसी पे जो है हमें काम करना पड़ेगा। तो सोचिए जान माल का कितना जो है हम लोग नुकसान बचा सकते हैं एक सैटेलाइट के। तो जो स्पेस technology है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ क्रायोजेनिक अगर हमारे पास मिल गया तो ये बहुत ही कम मैं बहुत ही कम, बताइए अच्छा कमेंट करके किन किन कंट्रियों ने अभी तक इस पे इसको technology को हासिल कर लिया है। तो उनके पास है, तो बाकी लोग को हम जो है बेच भी सकते हैं, उनके हम रॉकेट बना सकते हैं, उनके रॉकेट हम लॉन्च कर सकते हैं सैटेलाइट्स को। तो एक तरीके से फॉरेक्स भी इसमें कमाने का हमारे पास जो है आ जाएगा, कमर्शियल वैल्यू भी है, वाणिज्यिक उसमें भी है। कौन से दो हमारे आर्म है जो काम करते हैं इसके इस तरीके से, एक तो अंतरिक्ष और दूसरा नया जो बना है उसका क्या नाम है बताइए, ठीक, इंडियन नेशनल क्या है, नेशनल स्पोर्ट्स सॉरी स्पेस करके एक है ना, उसका नाम कमेंट करके बताइए। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे थी और इसमें जो है क्रायोजेनिक में अभी दिक्कत आ गई है। तो यहीं पे देखिए बारह अगस्त को जो है सुबह सुबह था, पाँच मिनट के बाद फेल हो गया। और जियो, अब मैं, अब देखिए मैं यहाँ पे दूसरे तरीके चलाऊँ, यहाँ पे मैंने आपको सारी चीज़ें जितनी भी मुझे याद थी मैंने बता दी, क्योंकि ये टेक्निकल चीज़ है, एक के पॉइंट वाइज आप नहीं बता सकते, और क्योंकि यहाँ पे इतना ज़्यादा फैक्ट नहीं, यहाँ पे समझने वाली चीज़ थी। अब मैं दोबारा क्या कर रहा हूँ, अब मैं आपको फैक्ट जो चीज़ें याद होनी चाहिए वो बता रहा हूँ, ताकि आपको दिमाग में एकदम बैठ जाए। और उसके बाद आपको क्या करना, आप जो है पेपर ये पॉज कर लेना और फिर पेपर पे जितनी चीज़ें आपको याद है लिख देना। सिर्फ कीवर्ड ईवर्ड लिखना है यार, पूरा मत लिखना, नहीं तो फिर फोटो स्टेट करा लो यार, क्या फायदा है। ये चीज़ है, ठीक। तो क्या हुआ भैया, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में इसको लेके जाना था। अच्छा, ऑर्बिट जो है जियो स्टेशनरी था। जियो स्टेशनरी इसलिए क्योंकि ऐसा लगता है कि कोई चीज़ जो है वो अर्थ के घूमने के साथ साथ वो भी घूमती है, तो ऐसा लगता है कि वहीं पे रुकी हुई है, तो जियो अर्थ से स्टेशनरी लगती है। ये करीबन जो है आपका छत्तीस हज़ार किलोमीटर जो है आपका ऊपर रहती है। तो ये तीन अगर जियो स्टेशनरी आपके पास आ, वो सेटेलाइट हो जाए तो ये 120 डिग्री बनाती है, तो आप पूरी अर्थ को जो है कवर भी कर सकते हो, इतनी ऊंचाई पे रहती है। तो ये चीज़ था। और यहाँ पे डेवलप हमने किया है अपर स्टेज क्रायोजेनिक इंजन जो है डेवलप किया था, जिसमें लिक्विड हाइड्रोजन लिक्विड ऑक्सीजन होता है वेरी लो टेम्परेचर पे, जो कि कठिन काम भी है लेकिन बहुत ज़्यादा एफिशिएंट होता है। अगर हम इसको जो है technology पे एक्सेल कर लें तो it will be very big boon in our space technology. और हम इसके जरिए जो है मार्स पे और जो है ह्यूमन जितने भी हमने सो, सोचे हुए ना कि ह्यूमन जो है गगनयान हम लेके जाएंगे मनुष्य को जो है स्पेस में, वो सारे काम भी हम कर सकेंगे अगर ये वाला जो है क्रायोजेनिक इंजन पे हमारी एक बार मास्टरी हो जाए तो। ठीक, ये चीज़ है। कई सारी डिफिकल्टी पहले भी आई है, मैंने आपको पहले बताया, फेलियर पेंडेमिक की वजह से और बड़ा हो गया है ये। कई सारे टेक्निकल ग्लिच पिछले साल भी हुए थे। जीएसएलवी के मिशन हमें और करने हैं। EOS जो मिसाइल थी ये आपका यही थी, रियल टाइम इमेज भेजता, large part of the country को कवर करता, natural disaster, flood, cyclone, body, crop, vegetation, forest cover. अब फॉरेस्ट कवर को देख रहा है तो फॉरेस्ट फायर से भी तो बचा सकता है ना, तो ये सारी चीज़ें हैं। और ये हमारा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। इसरो जो है आपका ये बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है, ध्यान रखना। डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस जो है वो इसका जो है आपका एडमिनिस्टर करता है इस बॉडी को, और ये पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है इसका। प्राइम मिनिस्टर जो है इसके डायरेक्टली ओवरसीन करते हैं डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के। अच्छा, डायरेक्ट प्राइम मिनिस्टर और कौन कौन से डिपार्टमेंट जो है डायरेक्टली देखते हैं, जरा ये कमेंट करके बताइए। इसरो के चेयरमैन जो है आपके एग्जीक्यूटिव होते हैं डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस की तरफ में आपका, ठीक। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में जो है फाउंड हुआ था विक्रम साराभाई। अच्छा, विक्रम साराभाई का बर्थडे किस दिन है बताइए, ठीक। एक थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है ये, ये आप जब आंसर इसका ढूंढोगे तो आपको पता चल जाएगा। के सिवान जी जो है इसमें इस समय डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेटर हैं, और जो है विक्रम साराभाई जी ने फाउंडेड किया था। पहले इस जो है इसरो नाम नहीं था, पहले कुछ और नाम था, ठीक है। तो ये चीज़ है। अगला जो हमारा टॉपिक है, देखिए यहाँ पर क्या हुआ है कि टाटा, आपको पता है टाटा, वही रतन टाटा वाली जो कंपनी है, इसके चेयरमैन हालांकि कौन है इस समय, एन चंद्रशेखरन है, ध्यान रखना, कहीं अगर पूछे भैया चेयरमैन बताओ तो रतन टाटा मत कर देना। तो ये चीज़ है। मुंबई बेस्ड टाटा ग्रुप ने भी कहा है कि हम इलेक्ट्रॉनिक जो मोबाइल आप जिसमें देख रहे हो वीडियो, जो लैपटॉप जिसमें आप देख रहे हो, जो भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट है कार में, सब में जो भी चिप बनती है तो उसको पावर देना है कब हटाना है, वो होता है semiconductor के थ्रू। semiconductor एक बहुत ले-, देखिए मेरी तो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन ब्रांच थी तो मेरे लिए तो आसान है, बट मैं भी फिर भी आपको बहुत लेमन भाषा में बता रहा हूँ ताकि सभी लोग और UPSC की जो डिमांड है उसके हिसाब से इसको सॉल्व कर सकें। तो semiconductor जो मटेरियल होता है वो इस तरह की मटेरियल होता है कि वो इंसुलेटर जो कि कंडक्ट नहीं करता है, इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होने देता है, और कंडक्टर जो कंडक्ट करता है, चालित करता है, इन दोनों का बीच का जो है ये एक सिस्टम होता है। तो जब इसमें आपका कुछ प्योर मेटल्स कुछ होते हैं, semiconductor हो सकते हैं, जैसे सिलिकॉन हो गया, ठीक, और अगर उसको आप थोड़ा सा उसमें कुछ इम्प्योरिटीज मिला दो, ठीक, गैलियम इस तरीके की, तो वो semiconductor की तरह बिहेव करने लगता है। उसमें जो आउटर उसके जो इलेक्ट्रॉन होता है वो उछल के जो है दूसरे में वैलेंस पे चल, खैर उसमें टेक्निकल में नहीं जाएंगे हम। तो उससे क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन जो है पास होने लगता है, आवाजाही उसकी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से करंट फ्लो होने लगता है। तो जितने भी हाई एंड के आपको इलेक्ट्रॉनिक दिखते हैं, जो मैंने अभी पहले बताया, उन सब में semiconductor होते हैं। और अभी क्या हुआ है कि पेंडेमिक हुआ, समझना मेरी बात, दो, अब देखो डिमांड सप्लाई की बात आ गई यहाँ पे, पेंडेमिक हुआ, लोगों ने टैबलेट, घर से सब कुछ हो रहा है, जूम कॉल, मीटिंग, स्कूल के क्लासेस, सब कुछ, टैबलेट चाहिए भैया, मोबाइल चाहिए, बिल्कुल हद कर दी, और लैपटॉप चाहिए, इन सब में भी semiconductor लगना है। अच्छा, semiconductor की डिमांड बढ़ी, लेकिन सप्लाई जहां हो रही थी, जैसे कि ताइवान और साउथ कोरिया में, वहां पे इनकी फैक्ट्रियां बंद करनी पड़ी पेंडेमिक की वजह से, तो सप्लाई हो गई डाउन, डिमांड हो गई हाई, प्राइस भी तो एक ही तरफ तक बढ़ सकता है जब तक जो semiconductor वो फिजिकली फॉर्म में प्रेजेंट तो हो। जब बिल्कुल ही खत्म हो गया तो उसकी वजह से क्या हुआ, ये सारी चीजें डिले भी होने लगी, प्राइसी भी होने लगी, ऑटोमोबाइल भी अब ज़्यादातर जो चीज़ें हैं ऑटोमोबाइल में भी जो है आपकी यही इलेक्ट्रॉनिक के सामान लगते हैं, तो उनका भी जो है, जैसे आपने सुना होगा गाड़ी बुक करा दी है, दस महीने की वेटिंग है और मतलब इतना ज़्यादा क्यों हो रहा है, तो ये semiconductor is also one of the reason कि उसकी जो है कमी हो, आपूर्ति नहीं कर पा रहे हैं, तो उसकी वजह से जो है भी आपका ये डिले हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और अब टाटा ग्रुप उतर के आ गई है, उसने कहा कि हम सेमीकंडक्टर भी बनाएंगे, सब कुछ बना देंगे, ये वाली चीज़ है, ठीक। तो it's a very good thing. अगर हम खुद क्या बनाते हैं तो हमें सस्ती और हो सकता है मोबाइल और सस्ते हमें मिले, ठीक है, तो ये खुशी की बात भी हो सकती है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग पे गरीब गरीब के पास में भी जो है इलेक्ट्रॉनिक अच्छे अच्छे चाहिए, ताकि रिमोटली पेंडेमिक टाइप के में भी जो है आपका हेल्थ से संबंधित टेलीमेडिसिन आप दे सकते हो, टेली एजुकेशन पा सकते हो। It's a very good initiative, ठीक है। तो ये टाटा ने कहा है और इन्होंने टेलीकॉम manufacturing के लिए भी तेजस नेटवर्क, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, बस वो डिमांड सप्लाई वाली जो चीज़ थी। और सेमीकंडक्टर की क्यों जो है खपत, मतलब क्यों जो है डिले हुआ है, सेमीकंडक्टर की क्यों डिमांड बढ़ी, क्यों सप्लाई ज़्यादा हुई, I think that is more important as per the exam point of view. दूसरी चीज़ जो उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देखो science एंड technology से क्वेश्चन आएगा UPSC में, ठीक। बाकी स्टेट पीसीएस में आता है कि एक्सरे की बताइए किसने खोज करी थी, तो ये सारे टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं वो आपको जनरल science में मिलेंगे, ठीक, जो एनसीईआरटी की बुक्स में होते हैं। लेकिन science एंड technology से UPSC क्वेश्चन पूछता है, यानी कि जो current affair है वहीं से ही पूछेगा। और उसमें भी मैं आपको बताऊं क्या पूछेगा कि भैया बताओ अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है तो उसका अनुप्रयोग यानी कि एप्लीकेशन इनमें से कौन-कौन सा है, ठीक। और ज़्यादातर मैंने पिछली वाली ट्रिक बताई भी थी, अब मैं आप लोगों को भी बता रहा हूँ, रिवील कर रहा हूँ यहाँ पर, कि जो UPSC क्वेश्चन पूछता है science वाले, science एंड technology वाले, उसमें पूछता है कि कैन बी, क्या ये हो सकता है, ये वाले एप्लीकेशन हो सकते हैं। बायोटेक्नोलॉजी का ऐसे पूछा तो पूछा कि क्या इसके थ्रू जो है आपका डिजीज टारगेटिंग हो सकती है, कैन बी, तो इस टाइप वाले जो है निन्यानवे प्रतिशत तक जो आंसर है वो आपके ऑल ऑफ these होते हैं, या फिर वन टू थ्री फोर या फिर जो भी है ऑल ऑफ these हो जाता है आंसर। बट ये जो है इसमें वन परसेंट गलत भी हो सकते हैं, तो आप लोग पढ़ लो तो ज़्यादा अच्छी बात है। एप्लीकेशन वो अगर पूछ रहा है तो आपको एप्लीकेशन ऑफ माइंड भी लगाना पड़ेगा। तो सेमीकंडक्टर का आपको मैंने बताया कि कंडक्टर इंसुलेटर के बीच का एक तरी-, तरीके, तरीके का लट्टू जो बैलेंस करता है। प्योर मेटल भी होते हैं, सिलिकॉन, जर्मेनियम, और इसमें कुछ अगर आप कंपाउंड या फिर, अ, भी जैसे कोई इम्प्योरिटी मिला दो, अच्छा इम्प्योरिटी मिलाने को डोपिंग बोलते हैं, ठीक, वो मत समझ लेना कि नशा वशा कर रहा है, डोपिंग वाली नहीं है। तो कुछ अगर इसमें इम्प्योरिटी मिला दो आप छोटी सी, तो ये फिर अच्छे से और इसकी इफेक्टिविटी बढ़ जाती है, ठीक। तो उसको ये कहते हैं डोपिंग करना। और इससे फैब्रिकेशन, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, और देखो एक बहुत अच्छी बात इसमें यहाँ पे लिखी कि अगर सेमीकंडक्टर नहीं बना होता, मैं आपको बता रहा हूँ, तो हम लोग तो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हमारे पास होते नहीं, जैसे रेडियो नहीं होता, टीवी नहीं होता, कंप्यूटर नहीं होता, no video games, poor medical diagnostic technique, ये सारी चीज़ें, ठीक। तो देखिए इंटरेस्टिंग जो सेमीकंडक्टर होते हैं वो अब, अब थोड़ा फैक्ट देख लेते हैं। आपका सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, एक्सट्रिंसिक मतलब कि कुछ इंप्योरिटीज डोपिंग इसमें करी गई है। एन टाइप के जो होते हैं इंप्योरिटी वो आपके पी ए एस और एस बी हो गया, आपका गैलियम बोरॉन ये हो गया, इंडियम, ये सारे सारे जो है पी टाइप के होते हैं। ठीक, ये थोड़ा टेक्निकल है, इसको छोड़ देते हैं। देखिए यहाँ पे 13 अगस्त को क्वेश्चन नंबर 87 जो हमारा ये है कि what is cryogenic engine technology in space science, अंतरिक्ष विज्ञान में क्रायोजेनिक इंजन टेक्निक क्या है और इसके क्या बेनिफिट हैं और चैलेंजेस क्या हैं, इसके क्या फायदे और चुनौतियां क्या हैं और आगे क्या होना चाहिए, यानी कि वे फॉरवर्ड क्या होना चाहिए, कि हमें किस तरीके से इसको सुधार करना चाहिए, क्योंकि चैलेंजेस पूछे हैं ना, तो ये वाली चीज़ है। अगला जो हमारा सेक्शन है वो है कॉमन का स्पीसीज में किस तरीके से एमसीक्यू या फिर प्रीलिम्स के क्वेश्चन हमें सॉल्व करने चाहिए, उसके ट्रिक्स और टिप्स क्या हैं और एलिमिनेशन मेथड कैसे यूज़ करते हैं, वो सारी चीज़ें देखते हैं हम लोग। पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो है ग्लोबल यूथ डेवलपमेंट इंडेक्स, वैश्विक युवा विकास सूचकांक। देखिए एक और सूचकांक आ गया, इससे संबंधित जो कौन से कथन सही है बताने आप लोग को। ये कॉमनवेल्थ सेक्रेटेरिएट सचिवालय है राष्ट्रमंडल का, उसके द्वारा रिलीज किया जाता है और ये ये चीज बताता है कि युवा की, यूथ की क्या अभी कंडीशन है, स्थिति है दुनिया में। तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? ठीक। दूसरा स्टेटमेंट ये है कि इंडेक्स ये बताता है एक जीरो पॉइंट जीरो से लेके एक के बीच में जो है स्कोर स्कोर देता है और ये बताता है भैया कि यूथ की क्या प्रगति हो रही है, कौन कौन से संकेतकों में, एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट, हेल्थ, ये तो सबको पता है, ठीक, लेकिन पॉलिटिकल सिविक पार्टिसिपेशन भी इसको इसके संकेतक हैं, तो ये सही है कि नहीं है बताइए, ठीक। और तीसरा स्टेटमेंट ये है कि इंडिया की रैंकिंग भैया 181 में 110 थी, ठीक, तो क्या ये सही है कि नहीं है? देखिए यहाँ पर जो है तीसरा स्टेटमेंट गलत है, 110 नहीं बल्कि हम 122वें नंबर पे थे और जो टॉप किया वो सिंगापुर ने किया, उसके अलावा, उसके अलावा स्लोवेनिया और नॉर्वे ने, नॉर्वे जो है वो सेकंड और थर्ड नंबर पे थे। So these two points are very important कि क्या चीज़ें हैं, एक तो indicator education, employment, health, political, civic participation, ठीक, आपका शिक्षा, रोजगार, स्वास्थ्य और राजनीतिक और नागरिक भागीदारी, और इसके बाद जो है सेक्रेटेरिएट कौन निकालता है इसे, कॉमनवेल्थ सचिवालय। समझ में आ गई बात? रिवीजन भी साथ ही याद होता रहा, क्या सही लग रहा है कि नहीं लग रहा बताइए। अगला जो है कि वाटर प्लस सिटी, देखते ही किसी जिसने ये पढ़ा है वो तुरंत उसको समझ में आ जाएगा वाटर प्लस सिटी किसको बनाया गया। बट हम तो उसके अंदर की चीजें भी पूछेंगे, क्यों? क्योंकि कैसा भी क्वेश्चन है हम लोग उसको करके जाएं, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। देखिए कौन सा कथन रॉन्ग है, सिली मिस्टेक नहीं करना है। देखिए ये वाटर प्लस सिटी में कौन कौन से कथन यहाँ रॉन्ग है ये बताने हैं। वाटर प्लस सर्टिफिकेट जो है दिया जाता है सिर्फ टू ओनली दोज, देखो सिर्फ ये वाले जो एब्सोल्यूट स्टेटमेंट होता है ना, बहुत ध्यान से पढ़ा करो, to those cities that have met all the standards of ODF double plus. ODF क्या था? ओपन डेफिकेशन फ्री, डबल प्लस ऐसे करके था, तो क्या उन्हीं को दिया जाता है सिर्फ? ठीक, तो ये स्टेटमेंट है एकदम गलत। वाटर प्लस सिटीज जो हैं ये रिलीज करते हैं सीवेज का वाटर, सीवेज का जो भी रिलीज किया जाता है environment में, जब उसका ट्रीटमेंट हो चुका, मतलब कि पर्यावरण को नुकसान ना पहुंचाए तभी, तो ऐसी सिटियों को ही वाटर प्लस सिटी बोला जाता है। ठीक, तो ये स्टेटमेंट क्या सही है कि गलत है बताइए? बिल्कुल खरा सोना है, ठीक, एकदम सही है। तीसरा स्टेटमेंट है कि दिल्ली को हमने पहला वाटर प्लस सिटी बनाया था, एकदम सही बात है। और अब जो बना है वो बना है इंदौर, क्लीनेस्ट सिटी है, इसलिए इंडिया का फर्स्ट वाटर प्लस सिटी जो है डिक्लेयर किया गया है। अब चूंकि यहाँ पे पूछा गया था कि कौन सा इसमें जो है, देखिए यहाँ पे जो है आपका तीसरा स्टेटमेंट जो है वो गलत है और गलत ही पूछा गया था, तो इसलिए आंसर हो जाएगा सी, ठीक, ना कि ए। तो तीसरा गलत है। पहला जो वाटर प्लस सिटी इंडिया में घोषित किया गया है वो है इंदौर, जो कि क्लीनेस्ट सिटी भी है इंडिया में। चौरासी सिटी ने जो है अप्लाई किया था selection process water plus city के लिए, लेकिन इंदौर केम द फर्स्ट. तो इसी साथ में हम लोग आज का सेशन खत्म होता है। अगर आप लोग को पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक का बटन तोड़िए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए, शेयर और सब्सक्राइब करा के। आप लोगों को फिर से बता दूं, UPSC के दो महीने बचे हैं, EPFO का जो है एक महीने से भी कम बचा हुआ है। If you want you can join our paid courses eight five six four double eight zero five three zero और nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए फिर से कल मुलाकात होगी सुबह दस बजे, तब तक के लिए आप लोग से लेते हैं अलविदा। खूब पढ़िए, सुरक्षित रहिए, लगातार मेहनत करते रहिए। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है। वंदे वंदे मातरम।